आज मैं बराने जा रही हो करॉंदा मिर्ची का आचार बहुत ही टेश्टी होता है और आप इसको कभी भी पूरी में बहुत हा story के साथ Lavender के साथ और आप घा करौंधे का जूस पीते हैं तो आपका जो शुगर है वो नॉर्मल होता है हार्ट से रिलेटेड़ प्राब्लम होती है उनमें भी फायदा करता है और जो एंटी ऑक्सिडेंट भी होता है साथ में और इसके अंदर बहुत सारे विटामिन सी बहुत अधिक पाया जाता है बीपी को कंट्रोल करता है और मतलब काफी कोल्ड कफ कैंसर सभी में बहुत लागा है इसका डिटेल पीडियो मैं एक बार दूँगी ताकि आपको करौंधे के बारे में अच्छे से जानकारी हो और आप इस करौंधे का यूद्ध जरूर करें के लिए मैंने करौंधे को सबसे पहले अच्छे से वाश करके और अच्छे से साफ कर लिया है मिर्च को और उसके बाद हमने इसको अच्छे से सुखा लिया यह मैंने मसाले लिया है जो इसके अंदर में डालूंगी और उसके बाद इसको हमें कैसे कट करना है इसको जो इस फैदयमंद ही होता है तो अगर आप चाहंए तो निकाल भी सकते हैं और लेंगे चाहते हैं तो लुक शाएस पर इस तरह से ऐसे चरॉजन के लिए गए उसके लेंगे इस तरह से उसके बाद फिर हम यह भी आपको दिखा और दर्काडलगे me said ME कि कि अब आप मैस्टर्ड और यहां पर मैंने अब उenga आरहा है यहां पे यहां पर मैंने दोड़ा ही ओक मैंडला है उसके अंदर । और कालाजी पिres까 पटन्ज फोरं बोलते हैं इसको पहले अपने पिछले एक वीडियो में ने पटनाने का भी किचें टिप्स में दिया है कैसे पटन्ज फोरां बनाते हैं और यहां पर मैं कुछ मसाले का यूज़ करूंगी धन्या पाउडर उ्हल्धी पाउडर तो यहां पर मैंने डाल दिया और थोड़ा सा मैंने यहां डाल दिया है अब सबसे पहले हम यहां मिर्चि डालेंगे क्योंकि करॉनधा बहुत जल् início कर जाता है तो सबसे पहले मिर्चि को थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे फ्रेंज ये अचार बहुत टेस्टी बनता है अगर ये बार आपने खा लिया तो फिर आप एक खतम होगा और दूसरा बना के रखेंगे क्योंकि ये बहुत टेस्टी लगता है पराटे के साथ और किसी के साथ भी आप खा सकते आप चाहें तो साल के लिए बना के रख सकते हैं तो ये अचार काफी दिनों तक भी आप रख सकते हैं जैसा आप हो अब यहां पर मैंने साल्टेट कर दिया है सौत की अनुसार और इसको हम मिक्स कर लेंगे इसके बाद यहां पर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर हमने जो सॉंफ डाला है वो पीसा हुआ डाला है तो सॉंफ को हमें पीसा डालना ताकि अच्छे से इसके अंदर अच्छे से सॉंफ की जो एक टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है यह आप देख सकते मैंने दरदरा इसको पीस लिया था और इसको उपर से भी डाल देंगे ताकि इससे में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो यहां पर मैंने डाल दिया है इसमें बहुत अधिक तेल की आवशक्ता नहीं होती है लेकिन आप जब भी बनाएं तो मस्टर्ड ओयल में बनाएं त और ताकि मसाले जो हमने डाले हैं वह अच्छे से इसके अंदर मिल जाए तो अभी हम इसको चला लेंगे फिर से कवर करेंगे और उसके बाद अगर आपको इसको इसको इस्टोर करना है एक साल तक के लिए रखना है तो आप यहां पर विनेगर का यूज कर सकते हैं तो यह मैंने विनेगर लियां ओर सब्सक्क्रिव और विनेगर है और आप यहां पर विनेगर कीए नहीं किया है लेकिन अगर आपको लॉंग टाइम तक रखना है तो आप यहां पे एक से दो ढखकन बिने कर डाल सकते हैं ताकि वो लंबे समय तक चल सके और यह बहुत टेस्टी लगता है मैं दुबारा भी इसको बनाऊंगी और एक दूसरे तरीके से भी यह बनता है खटा मीठा भी बनता है तो हम कच्छे आम का खटा मीठा बनाते हैं उसी तरह से हम इसका भी बना सकते हैं तो यहां पर हमारा करॉंदा मिर्ची का चार रेडी हो गया है मैंने एक बाउल में इसको ले लिया है तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया कितना टेस्टी लग रहा है मेरे तो जरूर कीजेगा फ्रेंड्स फैमिली में और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस कीजेगा ताकि आने वाले रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और फ्रेंड्स लाइक जरूर किया कीजिए लाइक से हम